लद्दाख की सीमा पर मई से जारी तनाव जल्द खत्म होता नहीं दिख रहा। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा दिए गए बयान से संकेत है कि भारतीय सेना को सर्दियों में भी सीमा पर सतर्क रहना होगा। ऐसे में अब भारतीय सेना भी लॉन्ग हॉल की तैयारी कर चुकी है। इसी कड़ी में अब भारतीय सेना देपसांग इलाके में पानी की तलाश में है। चीन के साथ तनाव की वजह से सीमा पर हजारों की संख्या में सैनिक तैनात हैं और पूरी सर्दी ऐसा ही हो सकता है। ऐसे में अब दौलत बेग ओल्डी देपसांग इलाके में पानी की तलाश की जा रही है। इसके लिए सेना की टीम भूवैज्ञानिकों के साथ मिलकर ग्राउंड वाटर के रास्ते को खंगालने में लगी है। सेना की टीम गलवान, देपसांग और दौलत बेग ओल्डी में जमीनी पानी तलाशने में जुटी हुई है। इस मिशन में सेना के साथ भूवैज्ञानिक डॉक्टर रितेश आर्या काम कर रहे हैं। उन्होंने हाल ही में दौलत बेग ओल्डी का दौरा किया और अब वो वापस लेह लौट चुके हैं।
हजारों की संख्या में भारतीय सेना इस समय वास्तविक नियंत्रण रेखा पर तैनात है और चीन के साथ साथ एक बड़ी चुनौती है सिपाहियों के लिए पानी मुहैया कराना, और इसमें डॉक्टर रितेश आर्या लगे हुए हैं, एक प्रसिद्ध जियोलॉजिस्ट है, भारतीय सेना के साथ इस समय लगे हुए हैं धरती से पानी निकालने का प्रयास करने में। अभी अभी दौलत बेग ओल्डी से लौट कर आए हैं। डॉक्टर आर्या, स्वागत है आपका Aajtak पर। कितनी सफलता मिली है आपको दौलत बेग ओल्डी जैसे कठिन ऑल्टीट्यूड पर, 17,000 फीट के ऑल्टीट्यूड पर पानी तलाशने में जमीन में?
जी, अभी हमारे को हमने रेकी किया, इनिशियल रेकी किया दौलत बेग ओल्डी में, तो बहुत मेरे को पॉजिटिव वहाँ पे सिग्नल्स नजर आई हैं। कुछ वहाँ पे पहले इनिशियल डिफिकल्टीज काफी हुई हैं ड्रिलिंग में, लेकिन अब जो हमने रेकी की है उसमें हमारे को बहुत पॉजिटिव वो मिला है।
तो क्या दौलत बेग ओल्डी में जमीन के नीचे पानी है, डेपसांग में पानी है हमारी सेना के लिए?
जी जी बिल्कुल, हमारी सेना के लिए जितना भी पानी मुहैया हो सकता है वो करेंगे वहाँ पे। और अभी एक, एक, एक साइड पे तो सक्सेसफुल हो गए हैं वहाँ पे, और बाकी में भी जितना भी हमारी वहाँ पे डिप्लॉयमेंट है आने वाले टाइम में हम वहाँ पे सक्सेसफुली उनको पानी देने में कामयाब रहेंगे।
सेना ने बड़ी संख्या में सीमा पर जवानों की तैनाती की है और अब लॉन्ग हॉल की तैयारी है। यही कारण है कि लगातार राशन को भेजा जा रहा है। इसके अलावा सर्दियों के लिए कपड़े, सर्दियों के लिए टेंट, खाना, सूखा राशन, हथियार और दूसरे जरूरी सामान की खेप पहुंचाई जा रही है। इस मिशन में वायुसेना का सी सेवनटीन ग्लोब मास्टर सेना की मदद कर रहा है ताकि सर्दियों से पहले सभी आपूर्ति को पूरा किया जा सके। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने लोकसभा में बयान दिया था कि भारतीय सेना बातचीत के साथ मुद्दे को निपटना चाहती है, लेकिन अगर चीन नहीं मानता तो हर परिस्थिति के लिए तैयार है। अगले महीने से इस इलाके में बर्फबारी शुरू हो सकती है। ऐसे में यातायात को लेकर काफी दिक्कतें आती हैं। इसी वजह से सभी आपूर्तियों को पूरा किया जा रहा है। भारतीय सेना ने चीन की हलचल को देखते हुए सीमा से सटे इलाकों में बड़ी संख्या में जवानों की तैनाती की है। अब रणनीतिक तौर पर महत्वपूर्ण जगहों पर भी सेना का कब्जा है। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat Tak.